चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि यूनिक वीडियोस की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना।
दोस्तों गूगल मैप का रेगुलर हम लोग यूज़ करते ही हैं, लेकिन गूगल मैप में अगर हमें कहीं जाना नहीं है, मतलब ट्रैवल करना नहीं है, लेकिन हमें किसी पर्टिकुलर रूट के बारे में डिटेल में जानना है, यानी कि मान लीजिए अभी यहाँ से हमें अपने डेस्टिनेशन पर जाना है, तो उस डेस्टिनेशन पे जाते समय हमें कितने राइट आएंगे, कितने लेफ़्ट आएंगे, कहाँ से हमें टर्न लेना है, कहाँ से हमें आ, मतलब आ, आ, कहीं पर जाना है, है ना, या फिर कहाँ पर कौन सा ब्रिज आएगा, रोड कौन सा है, ये सब चीज़ें हमें जाननी है। तो वो हम कैसे जान पाएंगे पहले ही बिना ट्रैवल किए, तो वो आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं। अभी किस काम आता है? ये काम आता है जब आप किसी को गाइड करते हो, यानी कि अगर आपको किसी को गाइड करना है कि यार इस रूट पे कैसे जाना है, उस रूट पे कैसे जाना है, है ना, इस एड्रेस पे आप कैसे पहुंच सकते हो, तो आप कैसे किसी को गाइड कर सकते हो इस चीज़ के बारे में, है ना। मान लीजिए आप आपका मैप यूज़ नहीं करना चाहते या फिर आप वहाँ जाने नहीं वाले हो, लेकिन आप चाहते हो कि किसी को आप गाइड करो, तो वो आप कैसे कर पाओगे, आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे। तो अगर आप भी गूगल मैप के बारे में बहुत अच्छा कुछ सीखना चाहते हो तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखते रहिए, और सब कुछ जानते हैं आप लोग तो वीडियो को स्किप कर सकते हैं, लेकिन ये वीडियो ज़रूर सभी के साथ शेयर करें। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ हम आप लोगों के लिए लेकर आते रहते हैं। गूगल मैप की कई सारी वीडियोज़ हमने बना रखी है। गूगल मैप में बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप सीख सकते हो, और वन बाय वन हम कोशिश कर रहे हैं कि सारी चीज़ें आप लोगों को पहुँचाते रहे। तो गूगल मैप को ओपन करेंगे हम और सर्च में जाके कुछ सर्च कर लेंगे।
Maps.
ठीक है, हमने मैप्स ओपन कर लिया है और यहाँ पर सर्च फील्ड है, वहाँ पर हमने गोरेगांव रेलवे स्टेशन को सर्च कर रखा है। ये देखिए,
Goregaon railway station.
ठीक है, हमने गोरेगांव रेलवे स्टेशन सर्च कर रखा हुआ है, क्लियर का बटन मिल रहा है।
Clear.
तो जैसे हम सर्च करते हैं तो यहाँ पे नीचे सजेशन आते हैं, देखिए।
Goregaon railway station. 4.3 stars, 17. 48 kilometers. Bus station.
ठीक है, 48 किलोमीटर से यहाँ पे डायरेक्शंस है,
Directions to Goregaon railway station. Goregaon railway station. Directions to Goregaon railway station.
तो हम लोग डायरेक्शंस पे क्लिक करेंगे।
Driving mode. Start location, your location, destination, Goregaon railway station.
ठीक है, अब यहाँ पर पूरा सजेशन आ गया, हम कुछ डिटेल आपको जानकारी यहाँ पर देंगे।
Alternative route. Selected route 2 hours 33 minutes via Badlapur. Kate. Pause.
ठीक है, यहाँ पर देखिए
Stop. 020. Start location. Destination, Goregaon.
Start location, Destination, और
Overflow menu. Swap start and destination.
यहाँ पे आप स्वाइप कर सकते हो स्टार्ट एंड सोर्स डेस्टिनेशन। अगर आपको रूट प्रीव्यू उधर से इधर आने के लिए देखना है तो भी आप वो स्वाइप करके देख सकते हो, और अगर यहाँ से उधर जाने के लिए देखना है तो भी आप ये देख सकते हो, यानी कि यहाँ से गोरेगांव जाना है या फिर गोरेगांव से यहाँ आना है तो आप उसको स्वैप करके भी देख सकते हो। ठीक है, तो ये आप अपनी लोकेशन के अकॉर्डिंग देख सकते हो। अब यहाँ पर हमने गोरेगांव डाला हुआ है, इसके लिए यहाँ पर ये दिखा रहा है।
Alternative route 2 hours 42 minutes via Eastern Express HWY, Mumbai, Agra Road, has 90 rupees tolls.
ठीक है, अल्टरनेटिव रूट अगर आपको ये देखना है इसका प्रीव्यू, तो आप इसको भी सेट, इस पर सिंपल क्लिक करके आगे जो ऑप्शन आने वाले हैं उस पर आप क्लिक कर सकते हो। ठीक है,
Selected route 2 hours 33 minutes.
Selected route कौन सा है,
Alternative route 2 hours 30. Layers.
Layers, Long route search कर सकते हो।
Search along route. Preview route using street view imagery for step 24 of 24.
ठीक है, 24 स्टेप्स है इसे, ऐसा इसने बताया प्रीव्यू रूट। तो हम रूट प्रीव्यू पे हम लोग क्लिक करेंगे, क्लिक करेंगे इस पे।
Street view. Maps.
ठीक है, अब हमने स्ट्रीट व्यू पे जो है क्लिक कर दिया, रूट प्रीव्यू हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर देखिए आ, सारी चीज़ें बताएगा आपको।
Unlabeled. Street view. Unlabeled. Street. Navigate up. Google. Share. Overflow menu. Share.
यहाँ से आप शेयर कर सकते हो रूट किसी को भी।
Overflow. Hide map. 700 meters. Turn right onto Sonawala Road.
ठीक है, ये लास्ट में आप पहुँच जाते हो, सीधे आपको स्क्रॉल करके बैक साइड में जाना है।
100 1 700 7.2 k 3 100 3.4 k 450 3.8 kilo 850 meters. 3.1 800 500 5.5 kilometers. Take the exit toward Thane, Belapur Road.
ठीक है, ये देखिए यहाँ से अभी हम बीच से ही देखेंगे, है ना, ठाणे बेलापुर रोड ये बता रहा है यहाँ पर, है ना, इसने बता दिया कि भाई एग्जिट लेना है ठाणे बेलापुर रोड से।
550 meters. Use the right lane to continue on Thane, Belapur Road, Thane Belapur Flyover.
ठीक है,
800 meters. Slide right to stay on Thane, Belapur Road.
बता रहा है सारी चीज़ें, देखिए।
3.1 kilometers. Turn left onto Mulund, Airoli Road.
ठीक है, ये ये इसने बता दिया कि भाई थ्री तीन किलोमीटर के बाद आपको मुलुंड एलोरी रोड से जो है टर्न लेना है। यानी कि आप पूरी डिटेल जानकारी तो नहीं दे सकते, यानी कि ब्रीफ ओवरव्यू तो नहीं दे सकते, लेकिन आप किसी को बता सकते हो कि हाँ आप जाते समय ठाणे बेलापुर रोड से जाओ, फिर उसके बाद आपको आगे मुलुंड एरोली रोड आएगा, वहाँ पे आप जाके टर्न ले लो, है ना। ऐसे आगे देखते हैं,
850 meters. 3.8 kilometers. Turn left. 450. 3.4 kilometers. Use the right lane to take the exit toward Jogeshwari, Vikhroli Link Road.
देखिए आगे जोगेश्वरी विक्रोली लिंक रोड आया, मतलब ये कुछ रोड्स होते हैं जिनके बारे में आपको पता चल जाएगा, है ना, रूट के बारे में पता चल जाएगा। अब यहाँ पर ये लॉन्ग रूट हमने सेट किया है, 48 किलोमीटर्स वाला रूट हमने सेट किया है, है ना। आपको कोई नज़दीक वाले रूट के 1 किलोमीटर, 2 किलोमीटर, 3 किलोमीटर वाले रूट के बारे में जानना है तो भी आप वो ईजिली जान सकते हो। और ये ड्राइविंग navigation के बारे में है, अगर आप वॉकिंग navigation के बारे में भी जानना चाहते हो तो वो आप सेट करके वॉकिंग navigation वाले रूट के बारे में भी आप वहाँ पर जान सकते हो। यानी वॉकिंग navigation में जो है कौन-कौन से रूट यहाँ पर आते हैं। अब हमने यहाँ पे 48 किलोमीटर्स वाला रूट सेट करके रखा हुआ है, इसीलिए वो इतना लंबा सा जो है स्टेप्स हमें यहाँ पर बता रहा है। अगर हम 1-2 किलोमीटर वाला रूट कोई सेट कर लेते तो वो हमें उस तरह से स्टेप्स बताता कि हाँ 200 मीटर पर ये राइट टर्न ले लो, ये एटीएम आएगा, 300 मीटर पे वो टर्न ले लो, वो रेस्टोरेंट आएगा, उसके बाद आपका डेस्टिनेशन आएगा। मतलब ये इस तरह से आपको ये बता देता है, मतलब पूरी पूरी तरह से आपको पूरा रूट ये आपको बता देता है, सिंपल सा, है ना। आप इजीली जो है इसमें रूट देख के आप इजीली जो है यहाँ पर ट्रैवल कर सकते हो। ठीक है, आगे कुछ ऑप्शन हम देखेंगे, बैक करेंगे, रूट तो हमने देख लिया, Easily आप यहाँ से जो रूट्स देख सकते हो, इसको शेयर भी कर सकते हो यहीं से।
2 hours 33. Start. Alternate. Selected route 2 hours. On. Layers. Search along route.
Preview route. Start driving navigation.
यहाँ पे स्टार्ट ड्राइविंग navigation है, हमने स्टार्ट ड्राइविंग यहाँ पर आप आगे जाओगे तो आपको
Share. Trip already saved. Recenter map. Drive. Options. Close. Selected. Driving mode 2 hours 33.
देखिए यहाँ पर ड्राइविंग मोड है, टू व्हीलर मोड है, public transport Mode है और वॉकिंग मोड है।
Two wheeler mode. Public transport mode 2 hours. Walking mode 15 hours 49 minutes.
ठीक है, तो आपको जिस हिसाब से रूट देखना है, है ना, जिस हिसाब से रूट देखना है वो आप यहाँ पर जो है सेट कर सकते हो, वो आप यहाँ पर सेट कर लो और उसके बाद प्रीव्यू में जाके आप वो प्रीव्यू देख सकते हो। प्रीव्यू में आपको उस तरह से गाइडेंस दिया जाएगा। अगर आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सेट कर सकते हो तो यहाँ पर यहाँ से गोरेगांव जाने के लिए कौन से, कौन सी ट्रेन या कौन सी बस वगैरह मिलेगी, वो सारी चीज़ें आपको ये बताएगा। कितने टाइम की ट्रेन मिलेगी, कितने टाइम की बस मिलेगी, सारी चीज़ें आपको ये बताएगा। आप यहाँ पर जाके जो है ईजिली सेट कर सकते हो और काफ़ी आसान, काफ़ी आसान है रूट देखना।
2 hours 33 minutes. Maps. Share.
आप इजीली जो है यहाँ से
Trip already saved. Remove. Collapse.
ऑलरेडी जो है यहाँ से आप रूट्स वगैरह देख सकते हो।
Start location. Your locate.
ठीक है, तो ये काफ़ी काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाता है।
0650. Swap start and destination. Alternative route to. Selected route.
अब यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाते हैं आपको।
Alternative route to. Layers. Search along route. Preview route using. Start driving navigate. Share. Trip already saved. Share.
ये सिर्फ ड्राइविंग navigation अगर आपको शेयर करना है तो आप यहाँ से इसको शेयर कर सकते हो। root preview शेयर करने के लिए आपको root preview में जाकर आप इजीली जो है यहाँ से इसको, इसकी जो, इसकी जो रूट्स है वो आप यहाँ पे जो है सेट कर सकते हो।
Top hide screen. Talk back settings. Talk back settings.
तो ये काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा आसान सा हो जाता है रूट वगैरह देना, शेयर करना या फिर रूट्स के बारे में जानना। तो आप इजीली जो है इसको शेयर कर सकते हो। तो उम्मीद करते हैं आप लोग भी जो है इस तरह से रूट्स वगैरह, कोई भी जो रूट्स है जिस पर आप रेगुलर जाते हो उस रूट्स के बारे में, उन रास्तों के बारे में आप डिटेल में जान सकते हो। यहाँ पे जो है अपना सोर्स डेस्टिनेशन डाल के और उसके बारे में डिटेल में जानने के बाद जो है आप किसी को भी गाइड भी कर सकते हो और ख़ुद चीज़ों को एक्सप्लोर भी कर सकते हो। तो आपको ये चीज़ कैसी लगी ज़रूर बताना। और, और Google maps के बारे में अगर आपको डिटेल में जानना है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और भी कई सारी वीडियोस आने वाली है। ऑफलाइन मैप्स के बारे में हम डिटेल में पहले वीडियो बना चुके थे, लेकिन और भी कुछ नई चीज़ें आई है तो ज़रूर बताइएगा। उसके बारे में भी अगर आपको जानना होगा तो हम डिटेल में फिर एक बार वीडियो उस पर बनाएंगे। और काफ़ी सारी नई नई चीज़ें आई है Google maps में, तो जो कि आपको एक्सप्लोर करनी चाहिए और आपको यूज़ भी करना चाहिए और काफ़ी सारी चीज़ें एक्सेसिबल भी है। तो ज़रूर वीडियो सभी के साथ शेयर करें। और हमारे चैनल पे लगभग 1500 से भी ज़्यादा वीडियोस बनी है, तो उन वीडियोस को जाकर ज़रूर देखिए। Telegram WhatsApp group about page में आप लोग जाके जुड़ सकते हो। फीमेल्स के लिए अलग से ग्रुप बनाए गए तो वो भी यहाँ पे जाके जुड़ सकते हैं। मैं था जीतूराज, मिलूंगा किसी और इंटरेस्टिंग से वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।
Stop.